प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
एक जून शनिवार। पहला पाठ संत यूदस का पत्र, अध्याय सत्रह, पद संख्याएँ बीस से पच्चीस तक। प्यारे भाइयों, आप लोग हमारे प्रभु यीशु मसीह के प्रेरितों की भविष्यवाणी याद रखें। आप अपने परम पावन विश्वास की नींव पर अपने जीवन का निर्माण करें। पवित्र आत्मा से प्रार्थना करते रहें। ईश्वर के प्रेम में सुदृढ़ बने रहें और उस दिन की प्रतीक्षा करें जब हमारे प्रभु यीशु मसीह की दया आपको अनंत जीवन प्रदान करेगी। कुछ लोगों का विश्वास दृढ़ नहीं है, उन पर दया करें और उन्हें आग में से निकालकर उनकी रक्षा करें। कुछ लोगों पर दया करते समय आप सतर्क रहें और विषय वासना से दूषित उनके वस्त्र से भी घृणा करें, जो आपको पाप से सुरक्षित करने में और आपको दोष रहित और आनंदित बनाकर अपनी महिमा में प्रस्तुत करने में सामर्थ्य है, जो हमें हमारे प्रभु यीशु मसीह द्वारा मुक्ति प्रदान करता है। उसी एकमात्र ईश्वर को अनादिकाल से अब और अनंत काल तक महिमा, प्रताप, सामर्थ्य और अधिकार। आमीन। यह प्रभु की वाणी है।
संत मार्कुस के अनुसार प्रभु यीशु का पवित्र सुसमाचार अध्याय 11 पद संख्याएँ 27 से लेकर 33 तक। वे फिर यरूशलेम आए। जब यीशु मंदिर में टहल रहे थे तो महायाजक, शास्त्री और नेता उनके पास आकर बोले, आप किस अधिकार से ये सब कर रहे हैं? किसने आपको ये सब करने का अधिकार दिया? यीशु ने उन्हें उत्तर दिया, मैं भी आप लोगों से एक प्रश्न पूछना चाहता हूं। यदि आप मुझे इसका उत्तर देंगे तो मैं भी आपको बता दूंगा कि मैं किस अधिकार से ये सब कर रहा हूं। बताइए, यूहन्ना का बपतिस्मा स्वर्ग का था अथवा मनुष्यों का? वे यह कहते हुए आपस में परामर्श करते थे, यदि हम कहें स्वर्ग का तो वो कहेंगे तब आप लोगों ने उस पर विश्वास क्यों नहीं किया? यदि हम कहें मनुष्यों का तो वे जनता से डरते थे, क्योंकि सब यूहन्ना को नबी मानते थे। इसलिए उन्होंने यीशु को उत्तर दिया, हम नहीं जानते। इस पर यीशु ने उनसे कहा, तब मैं भी आप लोगों को नहीं बताऊंगा कि मैं किस अधिकार से ये सब कर रहा हूं। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रीस्त प्रभु की जय। यीशु में मेरे प्रिय भाइयों बहनों, रोज की रोटी कार्यक्रम सुनने वाले आप सभी लोगों को प्रभु की बहुत सारी आशीषें हो। आज का पहला पाठ संत यूदस के बहुत ही छोटे पत्र से लिया गया है। यह पत्र सिर्फ एक ही अध्याय का है जिसमें सिर्फ 25 वचन है। इसकी रचना सन 85 ईस्वी में की गई। इस एक अध्याय के पत्र में याकूब का भाई यूदस का जिक्र है, जो यीशु का संबंधी माना जाता है, उनके बारे में। लेकिन कोई स्पष्ट प्रामाणिकता नहीं है कि यह यूदस थदेउस के द्वारा ही लिखा गया पत्र हो। कुछ, अ, नबियों के खिलाफ इस पत्र के लेखक अ, विश्वासियों को सतर्क करते हैं। इन झूठे नबियों के बारे में यूदस जो लेखक हैं वे कहते हैं, आप लोग हमारे प्रभु यीशु मसीह के प्रेरितों की भविष्यवाणियाँ याद रखें। उन्होंने आपसे यह कहा, अंतिम समय में उपहास करने वाले नास्तिक प्रकट होंगे जो अपनी दुर्वासनाओं के अनुरूप आचरण करेंगे। वे ये व्यक्ति आप लोगों में फूट डालते हैं, वे प्राकृतिक हैं और आत्मा से वंचित हैं। फूट डालने वाले, दुर्वासनाओं से प्रेरित लोग और प्राकृतिक लोग और आत्मा से वंचित लोग, इनसे सतर्क रहने की जरूरत है। प्राकृतिक लोग मतलब जिन्हें, जिनके अंदर आध्यात्मिक बातें नहीं हैं, रूहानी बातों के बारे में वे सोचते नहीं हैं और उनका जीवन पूरी तरह से दुनियावी जीवन है, सांसारिक जीवन है। झूठे नबियों के गलत तौर तरीकों के उपचार के रूप में यूदस हमें चार बातें समझाते हैं। सबसे 20 और 21वें पद पर लिखा हुआ है, प्रिय भाइयों, आप अपने परम पावन विश्वास की नींव पर अपने जीवन का निर्माण करें। आप अपने परम पावन विश्वास की नींव पर अपना जीवन निर्माण करें। दूसरा, पवित्र आत्मा से प्रार्थना करते रहे। तीसरा, ईश्वर के प्रेम में सुदृढ़ बने रहें। और चौथा है, उस दिन की प्रतीक्षा करें जब हमारे प्रभु यीशु मसीह की दया आपको अनंत जीवन प्रदान करेंगे। तो चार बातें विश्वासियों के लिए, विश्वासपूर्ण जीवन, क्रिस्तीय जीवन, यीशु के शिष्यत्व का जीवन जीने के लिए चार तरीके। सबसे पहले क्रिस्तियों को अपने परम पावन विश्वास में मजबूत रहना है, उसकी नींव पर अपने जीवन का निर्माण करना है। जो विश्वास हमें विरासत में मिला है, प्रभु यीशु से मिला है, उसकी नींव पर हम अपने जीवन का निर्माण करें। दूसरा है, सारे क्रिस्तियों को, सारे विश्वासियों को पवित्र आत्मा से निरंतर प्रार्थना करनी चाहिए, ताकि पवित्र आत्मा हमारा मार्गदर्शन करे। रोमियों के नाम पौलुस जिस तरह आठवें अध्याय में कहते हैं, हम आत्मा के द्वारा संचालित जीवन जिए।
और तीसरी महत्वपूर्ण बात है, क्रिस्तियों को परमेश्वर के प्रेम का अनुभव रखना है, ईश्वर के प्रेम में सुदृढ़ बने रहना है, मजबूत रहना है। ईश्वर के प्रेम का अनुभव करे और कैसे सुदृढ़ बने रहेंगे? जब उसे एक दूसरे के साथ साझा करेंगे, परमेश्वर से प्रेम लेकर, परमेश्वर और लोगों को प्रेम देकर सुदृढ़ बने रह सकते हैं। और चौथी बात है कि प्रभु यीशु में हमारी प्रत्याशा बनी रहे, उस दिन की प्रतीक्षा करे जब हमारे प्रभु यीशु मसीह की दया आपको अनंत जीवन प्रदान करेगी। यीशु की दया हमारे साथ है और हमें वो दया अनंत जीवन के ओर ले चल रही है। ये प्रत्याशा रखे और यीशु मसीह में ये प्रतीक्षा करते रहे। ये चार तरीके हैं जिन्हें संत यूदस थदेवुस अपने इस लेख के द्वारा हमें समझाते हैं। जिनका विश्वास कमजोर है उन पर दया करने की बात भी यूदस आगे कहते हैं। वो यूदस कहते हैं, कुछ लोगों का विश्वास दृढ़ नहीं है, उन पर दया करे और उन्हें आग से निकाल कर उस, उनकी रक्षा करे। वे आग में हैं, दुनियावी आकर्षणों के आग में हैं और भला और बुरा पहचानने की कृपा उनके अंदर शायद कम है, इसलिए उन्हें, हमें उनकी मदद करनी है, उन्हें आग से निकालना है। तो हमारा परोपकार और सेवा का कार्य इन्हीं लोगों के साथ जो विश्वास में कमजोर है, जो प्रभु से दूर है, उनके साथ अधिक हो। लेकिन ये लेखक हमें ये भी चेतावनी देते हैं, हमें सतर्क करते हैं कि हम उनसे दूरी भी बनाए रखें। आप कुछ लोगों पर दया करते समय सतर्क रहें और विषय वासना से दूषित उनके वस्त्र से भी घृणा करें। उनसे दूरी बनाए रखने की जरूरत है जो पाप के दलदल में फंसे हुए हैं। जिस तरह संक्रामक रोग जो लोग उससे पीड़ित है, हम उनके वस्त्र छूते नहीं हैं और डेटॉल वगैरह में धोने के बाद ही उसका उपयोग, अ, किया जाता है। उसी तरह इन अपराधों से, पाप के दलदल में फंसे हुए लोगों से संपर्क, उनके नजदीक आना नहीं है, उनकी मदद करनी है, लेकिन दूरी बनाए रखने की जरूरत है, क्योंकि वे विषय वासना में फंसे हुए हैं, दुर्वासनाओं में फंसे हुए हैं, पाप में फंसे हुए हैं। संत यूदास ये भी कहते हैं कि जिनके साथ संवाद संभव नहीं है, जो हमारे विश्वासी जीवन के लिए बहुत अधिक खतरा है, जो शैतान की पूजा करते हैं, उन लोगों से दूरी बनाए रखने की जरूरत है। जो विश्वास में के जीवन में आए बहुत सारे क्रिस्तीय भी हैं जो शैतान की पूजा करते हैं, कुछ स्वार्थ और लालच के चलते ज्यादा अधिक धन्ना सेठ बनने के फिक्र में वे शैतान की पूजा करते। ऐसे लोगों के संपर्क में बने रहने से वे आपको भी फंसा सकते हैं, उनसे दूर रहने की जरूरत है। संत यूदास अपने इस पत्र को बहुत सुंदर एक महिमा के स्तुति के शब्दों से, परमपिता परमेश्वर के स्तुति के शब्दों से अपने लघु पत्र का समापन करते हैं। वो शब्द इस तरह है, जो आपको पाप से सुरक्षित रखने और आपको दोष रहित और आनंदित बनाकर अपनी महिमा में प्रस्तुत करने में समर्थ है, जो हमारे प्रभु यीशु मसीह द्वारा मुक्ति प्रदान करता है, उसी एकमात्र ईश्वर को अनादिकाल से अभी और अनंत काल तक महिमा, प्रताप, सामर्थ्य और अधिकार। आमीन। यीशु में मेरे प्रिय भाइयों बहनों, आज का सुसमाचार जो है मार्कुस के सुसमाचार के ग्यारहवें अध्याय से लिया गया। सुसमाचार की तरफ जाने के पहले मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं एक कहानी बताकर। एक आदमी किराने के बड़े सुपरमार्केट में गए, कुछ सामान लिया, एक पैकेट बनाया गया, उसे लेकर अपने घर गए, पैकेट खोला, अपनी चीजों को अलग-अलग जगह रखने लगे। तब उन्होंने देखा कि उस पैकेट में एक चांदी का सिक्का, बहुत ही मूल्यवान सिक्का भी था, और वो परेशान हो गए सिक्के को देख। अगले दिन वो सिक्का लेकर उस दुकानदार के पास जाते हैं और सिक्का वापस देते हैं, और दुकानदार ने बड़े आश्चर्यचकित होकर कहा, ये तो बड़ी अच्छी बात है कि आपने सिक्का लौटा दिया, लेकिन ऐसा क्यों किया आपने? तो उस आदमी ने जवाब दिया, जी मेरे अंदर एक अच्छा आदमी भी है और एक बुरा आदमी भी है।
मेरे अंदर के अच्छे आदमी ने मुझसे कहा, नहीं, ये तुम्हारा नहीं है, इसे लौटा दो। तो उसके जवाब में मेरे अंदर के बुरे आदमी ने कहा, कोई बात नहीं, इसे रख लो, कोई नहीं जानेगा। और मैं परेशान था और ये बुरा आदमी मुझसे बार-बार कह रहा था, कोई बात नहीं, ये कोई बड़ी बात नहीं, कोई नहीं जानेगा, इसे अपने आप रखो। तो मैं सोने गया, लेकिन बिस्तर पर पड़े रात भर मैं परेशान था, क्योंकि ये संवाद चलता रहा अच्छे और बुरे आदमी के बीच में। सुबह उठते ही मैंने अपने अंदर के अच्छे आदमी की आवाज को सुनकर और उसके प्रति प्रत्युत्तर के रूप में मैं आपके पास आया हूं, आपके सामने खड़ा हूं, इसे ले ले। मेरे प्रिय भाइयों बहनों, उस आदमी ने अंतरात्मा की आवाज को सुना। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने अंदर के अंतरात्मा की आवाज को दबाते हैं। अंतरात्मा की आवाज को बार-बार दबाने से पाप के रास्ते में हम प्रवेश करते हैं और पाप हमारे ऊपर हावी हो जाता है। पाप का यानी अपराध बोध हमारे अंदर घाव उत्पन्न करता है, वो बड़ा जख्म बन जाता है और उससे मवाद निकलने लगता है, उसे बदबू आती है। आज का सुसमाचार इसी तरह के एक संवाद की ओर है। फरीसी, महायाजक, शास्त्री लोग, नेता लोग यीशु के पास आते हैं, यीशु से प्रश्न पूछते हैं, क्योंकि इसके पहले हमने सुना इस अध्याय की शुरुआत में यीशु ने मंदिर को शुद्ध करने का कार्य किया और वहां जो व्यापार चल रहा था उसे रोका, उन सबको बाहर खदेड़ दिया। और इसीलिए वे लोग सवाल पूछने आते हैं। ऐसा पहली बार नहीं है। अधिकार प्राप्त लोग, सत्ता का सुख भोगने वाले लोग यीशु से सवाल करते हैं। हेरोद राजा के बारे में हम देखते हैं कि लूकास के सुसमाचार के नौवें अध्याय के नौवें पद पर लिखा है, यीशु के बारे में सुनकर हेरोद ने कहा, यूहन्ना का तो मैंने सिर कटवा दिया, फिर ये कौन है जिसके विषय में ऐसी बातें मैं सुनता हूं? और वो हेरोद उत्सुकतावश यीशु से सवाल करने के लिए उत्सुकता। इसी तरह पिलातुस के बारे में हम सुनते हैं संत यूहन्ना के सुसमाचार के 19वें अध्याय के 10वें वचन में लिखा है, जब यीशु को पिलातुस के सामने लाया गया और पिलातुस उनसे संवाद कर रहे थे और यीशु जवाब नहीं दे रहे थे। तब पिलातुस ने उनसे कहा, तुम मुझसे क्यों नहीं बोलते? क्या तुम यह नहीं जानते कि मुझे तुमको रिहा करने का भी अधिकार है और तुमको क्रूस पर चढ़ाने का भी अधिकार है? तो अधिकारी लोग, फरीसी, शास्त्री, पुरोहित लोग यानी महायाजक यीशु के सामने अपने अधिकार का नुमाइश पेश करने का प्रयास कर रहे हैं। यीशु के अंदर की नैतिक शक्ति के सामने उन्हें तकलीफ होती थी। उनका स्वार्थ एक सवाल के रूप में निकलता है और ये सवाल है, आप किसके अधिकार से ये सब कर रहे हैं? और एक सवाल, किसने आपको ये सब करने का अधिकार दिया? यीशु का ऐसा व्यक्तित्व है जो पत्थर के बने दिलों को भी अपने काबू में ले सकता है। यीशु का ऐसा व्यक्तित्व है जो पत्थर के दिलों के द्वारा काबू में नहीं रखा जा सकता। और यीशु का आचरण और यीशु का स्वभाव, यीशु का सद्गुण ऐसा है कि सवालों से घेरने वाले को भी निरुत्तर कर देते हैं। हमें अपने आप का मूल्यांकन करना होगा, हमें अपने आप से सवाल पूछना होगा। हमारे अंदर जो भी अधिकार है या अधिकार की भूख है, क्या अधिकार में बने रहने के लिए हम अपनी गलतियों को छिपाने का प्रयास करते हैं? हम दूसरों को नीचा दिखाने के लिए प्रयास करते हैं? क्या हम दूसरों को नीचा दिखाने के लिए, अपनी गलतियों को छिपाने के लिए दूसरों से सवाल उठाते हैं? और क्या मैं उन फरीसियों और नेताओं की तरह उत्सुकता को पूरा करने के लिए, सिर्फ अपने अंदर की उत्सुकता को पूरा करने के लिए चमत्कार की मांग करते हैं और चमत्कार यीशु से देखना चाहते हैं? या हम सच्चे पश्चाताप करते हुए, प्रायश्चित करते हुए हमारे जीवन को बदलने के लिए, जीवन में नवीकरण लाने के लिए और जीवन को परिवर्तित करने के लिए यीशु के चमत्कार का अनुभव करना चाहते हैं? इन सवालों के माध्यम से हम अपने जीवन का मूल्यांकन करें। जिस तरह यीशु ने सवाल पूछने वालों से यूहन्ना का नमूना देखकर उन्हें निरुत्तर कर दिया, उन्हें चुप करा दिया, यूहन्ना के बारे में यीशु ने सवाल किया, क्योंकि यूहन्ना ने साक्ष्य दिया था यीशु के बारे में। यूहन्ना ने अपनी उंगली उठाकर यीशु की तरफ साक्ष्य दिया, देखो यही मसीह है, यही मुक्तिदाता है। और यूहन्ना ने जब यीशु को बपतिस्मा दिया यरदन नदी में, तब ऊपर से आकाश में ये वाणी सुनाई दी, ये मेरा प्रिय पुत्र है, इसकी सुनो। और परम पिता ईश्वर ने यीशु को अपने प्रिय पुत्र के रूप में घोषित किया। तो यूहन्ना का साक्ष्य सबसे बड़ा साक्ष्य है। यूहन्ना से बढ़कर कोई यीशु के लिए, यीशु के अधिकार के बारे में बताने वाला और कोई नहीं है। इसीलिए यीशु के पास जो अधिकार था वो दूसरों को शुद्ध करने के लिए, मंदिर को शुद्ध करने का, मंदिर में शिक्षा देने का, ये सब अधिकार है, क्योंकि वो मंदिर स्वयं प्रभु यीशु के पिता का मंदिर था। और इसीलिए आज के पहले पाठ में जिस तरह यूदस कहते हैं, जो आपको पाप से सुरक्षित रखने और आपको दोष रहित और आनंदित बनाकर अपनी महिमा में प्रस्तुत करने में समर्थ है, अब उसी एकमात्र ईश्वर को अनादिकाल से अभी और अनंत काल तक महिमा, प्रताप, सामर्थ्य और अधिकार। यीशु को अधिकार पिता से प्राप्त हुआ और हमारे लिए भी सारा अधिकार उनसे आता है, क्योंकि हम इसलिए हमारी जिम्मेदारी है कि हम लगातार परमेश्वर की स्तुति करें और अनंत काल तक महिमा, प्रताप, सामर्थ्य और अधिकार परम पिता को दे। आइए हम प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान प्रेमी पिता ईश्वर, हम तुझे धन्यवाद देते हैं। आज पहली जून को इस नए महीने के लिए हम धन्यवाद देते हैं। इस पूरे महीने में हम आत्मा से संचालित जीवन जी सके। रोज की रोटी के सभी श्रोताओं को आशीष दे। हमारे देश को तू अपनी आशीष, अपनी कृपा में भर ले और हम अपने देश की भलाई के लिए, देश की बेहतरी के लिए प्रार्थना करते हैं। एक ऐसा अच्छा शासन यहाँ कायम हो जाए जो लोगों की भलाई के लिए कार्य करता है, गरीबों का फिक्र करता है और सारे लोगों को जीवन के अच्छे मूल्यों को, सामाजिक मूल्यों के रास्ते पर ले चलता है। हम सबको कृपा प्रदान कर कि हम यीशु के शिष्यत्व में अच्छे जीवन के मूल्यों में रहे और यीशु की मुक्ति का प्रतिदिन अनुभव करे और उसे दूसरों के साथ साझा कर सके। ऐसी प्रार्थना हम तुझसे करते हैं हमारे प्यारे प्रभु यीशु के नाम पर, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।